Hello Friends, आज हम डिस्कस करेंगे सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट। तो अगर इसको डिफाइन करें, a situation of unemployment when people do not have work during certain seasons of the year, यानी कि ये अनएम्प्लॉयमेंट उस जगह देखा जाता है जहाँ पर काम सीज़न के हिसाब से होता है। यानी कि जब सीज़न होगा और काम की डिमांड बढ़ेगी तब वर्कर्स की डिमांड बढ़ेगी और एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, लेकिन जब सीज़न नहीं होगा तो काम की डिमांड भी नहीं होगी, जिसकी वजह से वर्कर्स को काम नहीं मिलेगा और वहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ता हुआ दिखाई देगा। तो अगर हम इसको एग्जाम्पल से समझें तो आप एग्रीकल्चरल सेक्टर में इसका एग्जाम्पल देख सकते हैं। फसलें हमेशा सीज़न के हिसाब से होती हैं, तो जब फसलों का सीज़न होता है तो वहाँ पर खेतों में काम करने वाले वर्कर्स की डिमांड बढ़ जाती है, जिसकी वजह से इन सबको वहाँ पर एम्प्लॉयमेंट मिल जाता है। लेकिन जब फसलों का सीज़न नहीं रहता तब यहाँ पर वर्कर्स की डिमांड भी ख़त्म हो जाती है और ये सारे वर्कर्स अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं। तो आप देखेंगे कि ये अनएम्प्लॉयमेंट सीज़न के हिसाब से जनरेट हो रहा है, इसलिए इसको सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट कहा जाता है। Thank you so much.